गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आप सभी का दी शहनवाज यूटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों काफी बड़ी और काफी अच्छी खबर आज आप सभी के लिए एक बार फिर से लेकर आए हैं तो इस वीड़ीcü में हम बात करेंगे गाड़ी संक्षा 14009 बापु धाम मोतिहारी आनन्द विहार ट्रेमिनल और गाड़ी संक्षा 14100 आनन्द विहार ट्रेमिनल बापु धाम मोतिहारी एकस्पेश ट्रेन के बारे में तो इस ट्रेन का संचालन अब हफते के तीन-तीन दिन शुरू होने जा रहा है दोनों ही तरफ से जसा कि आप लोग जानते हैं वर्तमान समय में ये एक बाइविगली ट्रेन है यानि कि हफते में दो दिन बापुधाम मोतियारी से और हफते में दो दिन आनन्द विहार ट्रेमिनल से इस ट्रेन का संचालन किया जाता है तो जिस समय इस ट्रेन का उद्गाटन हुआ था आननद विहार ट्रेमिनल से बापुधा मोतियारी और बापुधा मोतियारी से आनन्द विहार ट्रेमिनल के बीच में तब ये ट्रेन सापताहिक के रूप में चलाई गय थी और कुछ सालों के बाद यातिनों की भीड को देखते हुए इस ट्रेन का संचालन हफते में दो-दो दिन शुरू किया गया दोनों ही तरफ से यानि की इस ट्रेन को बाइवीकली के रूप में चलाए गया और अब एक बार फिर से रेलवे बोर्ड के तरफ से आउडर आ चुका है ये ट्रेन ट्राइवीकली के रूप में चलेगी यानि की हबते में तीम दिन बापुदाम मोतिहारे से और हबते में तीम दिन आनन्दव् आनन्द व्याद ट्रेमिनल से हफ्ते में सनी वार, स्वाम वार और बुद्ध वार को बापुधा मोतिहारी के लिए चलेगी और गाड़ी संख्या 14,009 बापुधा मोतिहारी से हफ्ते के रवी वार, मंगल वार और गुरी वार को आनन्द व्याद ट्रेमिनल के लिए चलेगी तो काफी सारे यातरी इस ट्रेन में सफर करते हैं जिस वज़े से बेलवेक की तरफ से इस ट्रेन को अब हपते के तीन-तीन दीन चलाने के लिए बड़ा फैसला लिया गया है दोस्तों इसके अलावा आप सभी को गाड़ी संख्या 156 का माख्या आनन्द विहाट ट्रेमिनल सापतारिक एक्सपेस ट्रेन के बारे में भी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे दें इस ट्रेन की समय साड़ी में थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है 14 मार्च से ये ट्रेन आप सभी को गोरकपुर में 2 बचकर 55 मिनट पर मिलेगी जो की पहले ये ट्रेन गोरकपुर में आप सभी को रात के 2 बचकर 30 मिनट पर मिलती थी उमीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक कीजिए लोगों तक शेर कीजिए और हमाँ चैप को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ अब तक के लिए जाहिंद जाह भारत